वैसे तो हर महीने आने वाली ekadshi महत्वपूर्ण होती है, लेकिन फिर भी क्यों सभी ekadshi में nirjala ekadshi सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है तो क्या आप फलाहार खाकर nirjala ekadshi का व्रत रख सकते हैं? nirjala ekadshi के व्रत में किन किन चीज़ों का दान करना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। मेरे यूट्यूब चैनल satvik mann में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपके घर परिवार में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे। जेठ मास के शुक्ल पक्ष की ekadshi तिथि को nirjala ekadshi कहा जाता है। nirjala ekadshi यानी कि जल के बिना व्रत। nirjala ekadshi को भीमसेन ekadshi भी कहा जाता है। इसके पीछे एक पौराणिक कथा है। पांडुपुत्र भीम कभी भी भूखे नहीं रह सकते थे, तो एक बार सबके समझाने पर उन्होंने साल की चौबीस ekadshi के बजाय इस ekadshi के व्रत को चुना। इसीलिए तभी से इसे भीमसेन ekadshi कहा जाने लगा। ऐसी मान्यता है कि अगर कोई साल की चौबीस ekadshi का व्रत नहीं रख सकता है तो वो अगर इस साल जेठ मास की पड़ने वाली nirjala ekadshi का व्रत करता है तो उसे साल की चौबीस ekadshi के बराबर ही फल की प्राप्ति होती है। अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है तो किस तरीके से आप इस व्रत को रख सकते हैं? अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है या आप डायबिटीज़ के मरीज हैं तो आप फल खाकर भी ekadshi का व्रत कर सकते हैं, या आप नींबू पानी पीकर भी, गुनगुना नींबू पानी पीकर भी ekadshi का व्रत रख सकते हैं। बस आपको अन्न का, अनाज का सेवन नहीं करना है। उपवास का अर्थ ये नहीं होता है कि भूखे रहना। उपवास का अर्थ होता है भगवान के निकट रहना। उप यानी कि निकट और वास रहना, अर्थात भगवान के निकट रहना कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान भगवान में लगना चाहिए, आपका मन भगवान में लगना चाहिए। यही व्रत का उद्देश्य होता है। सुबह शाम अपने गुरु का, जिस भी इष्ट देवता को आप मानते हैं, जिस भी कुल देवी देवता को मानते हैं, या भगवान विष्णु का ekadshi पर ध्यान किया जाता है, तो सुबह उठकर एक लोटा जल सूर्य भगवान को देने के पश्चात पीले वस्त्र धारण करके भगवान विष्णु का ध्यान कीजिए और ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप कीजिए। इसके पश्चात संकल्प लीजिए ekadshi के व्रत का। और ekadshi का जो व्रत होता है उस दिन आपको बिल्कुल निर्जला व्रत आपको रखना है और सूर्योदय के समय से अगले दिन सूर्योदय तक आपको जल की एक बूंद भी ग्रहण नहीं करनी है। देखिए, कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि रात को बारह बजे और पानी पी लिया कि रात के बारह बजते ही अगला दिन शुरू हो जाता है। हमारे सनातन धर्म में अगला दिन शुरू होता है सूर्योदय के समय पर। जब सूर्योदय होता है तभी अगला दिन शुरू होता है। तो इसीलिए आज आप ekadshi का व्रत सुबह रखेंगे जिस तरीके से, तो आपको कल सूर्योदय के समय पर ही सूर्योदय को भगवान को जल अर्पित करने के बाद ही आपको अपना व्रत खोलना है। Ekadshi पर किन किन चीज़ों का दान करना सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है? कहते हैं ekadshi पर मीठा शरबत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पिलाएं। पानी के बर्तन, गिलास, लोटा, मटका आदि का दान करना चाहिए। सड़क पर खड़े होकर ठंडा ठंडा शरबत जल लोगों को पिलाना चाहिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप जल का दान करेंगे उतना ही आपको ekadshi के पुण्य फल की प्राप्ति होगी, क्योंकि आप इसमें जल का त्याग कर रहे हैं। केवल जल का त्याग करना महत्वपूर्ण नहीं है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है जल को लोगों को पिलाना, गरीबों को पिलाना, गरीबों को जल दान करना, जल का लोटा दान करना, जो उनको गर्मी से राहत दें।
ठंड से नहीं, जो उनको गर्मी से राहत दिलाएं। यानी कि जैसे जूता होता है, पंखा होता है, वस्त्र होता है, गमछा है, छाता है, मटका, गुड़, गन्ना, जो भी चीज़ें गर्मी से राहत देती हैं, इन सब चीज़ों का ekadshi पर दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। छाता लेकर अगर आप किसी को दान करते हैं और वो गरीब आदमी अगर छाते को लेकर जब कड़कती धूप निकलती है उस छाते को लेकर के चलेगा, जो कि उसे सूर्य की किरणों से उसे गर्मी से राहत दिलाएंगी, तो उस ज़रूरतमंद के से जो आशीर्वाद निकलता है वो आशीर्वाद जीवन में खुशियों की बौछार लेकर आता है। आपके अंदर एक पॉजिटिविटी का वास होता है। किसी गरीब को अगर आप जूते दान कर रहे हैं, पंखा दान कर रहे हैं, तो जब वो उन जूते को, उन पंखे को, पंखे से हवा करता है, जूतों को पहनकर गर्मी में निकलता है, तो वो आपको आशीर्वाद देता है। मटका देते हैं, मटके में पानी भरता है और जब वो ठंडा ठंडा पानी पिएगा तो उसका आशीर्वाद आपको मिलेगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि ekadshi पर चीज़ें वो दान करनी चाहिए जो कि गर्मी से राहत दिलाएं। nirjala ekadashi के व्रत में पेड़ों को पानी दें, प्यासे को पानी पिलाएं, गरीबों को पानी पिलाएं, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। किसी भी गरीब को, ज़रूरतमंद को अन्न, धन, जूते, चप्पल, छाता, इन सब चीज़ों का दान करना चाहिए। ये सब चीज़ें दान करने से आपके सब काम सिद्ध होते हैं, आपके रुके हुए, बने हुए, बिगड़े हुए काम आपके बनने लगते हैं। इन चीज़ों पर ekadshi का दान करने से आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ दी गई जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, जिससे आप जैसे अगर कोई भी और ekadshi का व्रत करने जा रहा है तो उन लोगों को भी इन चीज़ों का पता चले। क्योंकि अगर आप एक किसी भी एक इंसान तक इस वीडियो को पहुँचाते हैं और वो आपके कहने से दान करता है तो उसके किया हुआ पुण्य का फल भी आपको प्राप्त होगा। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। ऐसी ही और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो अपलोड करती हूँ वो आप सभी को समय से मिल सके।